नमस्कार दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है gk math education YouTube channel में। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूपी के पचास हज़ार परिचित शिक्षकों का फैसला 27 अक्टूबर को होगा, जो आपकी परसुइंग/अपीयरिंग मामले में सुप्रीम कोर्ट में अंतिम सुनवाई है। तो इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। अगर जो है जानकारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना, और अभी तक जिसने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बेसिक शिक्षा परिषद के प्रथम और उच्च प्रा-, प्राथमिक स्कूलों में कार्यरत और 2012 से 2018 के बीच नियुक्त तकरीबन 50,000 शिक्षकों की किस्मत का फैसला 27 नवंबर को होगा। परसुइंग/अपीयरिंग विवाद और गणित विज्ञान की उनतीस हज़ार तीन सौ चौंतीस शिक्ष-, शिक्षक भर्ती में प्रोफेशनल डिग्रीधारियों के विवाद की अंतिम सुनवाई 27 को सुप्रीम कोर्ट में होनी है। 50,000 शिक्षकों की नौकरी हाई कोर्ट के 30 मई 2018 के उस आदेश के बाद सवालों के घेरे में आ गई थी, जिसमें हाई कोर्ट ने कहा था कि जिन शिक्षकों के ट्रेनिंग बीएड, बीटीसी आदि का परिणाम उनके TET के परिणाम के बाद आया है, उनकी नियुक्ति मान्य नहीं है। इस आदेश के कारण 2012 के बाद प्राथमिक स्कूलों के लिए कई बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस प्रशिक्षु शिक्षक भर्ती, नौ हज़ार सात सौ सत्तर, दस हज़ार आठ सौ, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, सोलह हज़ार चार सौ अड़तालीस, बारह हज़ार चार सौ साठ सहायक अध्यापक व उर्दू भर्ती के अलावा उच्च प्राथमिक स्कूलों के लिए हुई विज्ञान व गणित विषय के उनतीस हज़ार तीन सौ चौंतीस सहायक अध्यापक भर्ती में नियुक्त तकरीबन 50,000 शिक्षक प्र-, प्रभावित हैं। प्रभावित शिक्षक सर्वे सर्वोच्च न्यायालय में अपना मुकदमा लड़ रहे हैं, जबकि राज्य सरकार ने इन शिक्षकों के पक्ष में न तो कोई ए एस एल पी दायर की और न ही सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद अपना जवाब लगाया। 23 अक्टूबर को पिछली तारीख पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा, कह दिया था कि 27 नवंबर को अंतिम सुनवाई होगी। सुनवाई से 3 दिन पहले सभी पक्ष अपना जवाब लगा दें। परसुइंग/अपीयरिंग, अपीयरिंग विवाद में हाई कोर्ट के आदेश से प्रभावित शिक्षा और गणित विज्ञान विषय की उनतीस हज़ार तीन सौ चौंतीस भर्ती में सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार को पक्ष रखने का समय दिया था, लेकिन बेसिक शिक्षा परिषद के अतिरिक्त किसी ने कोई जवाब दाखिल नहीं किया, जबकि एन सी टी ई का जवाब नियुक्त शिक्षकों के खिलाफ है। राज्य सरकार पूर्व की भर्तियों के प्रति संवेदनशील हीन है। पचास हज़ार शिक्षकों का फैसला आपके सत्ताईस को होगा। तो ये आप देख सकते हैं। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। और ये आपके ये आपके पत्रिका में भी इसे निकाला है कि पचास हज़ार शिक्षकों का फैसला सत्ताईस को होगा। तो वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर ज़रूर करना। मिलेंगे एक नई अगली जानकारी के साथ। नमस्कार।